हालो केम एडवेंचर पर आप सभी का स्वागत है लेक्चर के जो अपनी जो सोलिशन वाले की जो एक के सीरीज चल रही थी उसमें आज अपने डिसकस करेंगे हेंड्रीज लो के निमेरिकल फॉर्शन और उसके एपलिकेशन फॉर्शन अपने जनरली ओवर्वी ले लिया था ब्रिफली एक बार फिर अपने इसको देख लेते हैं की हेंड्रीज लो में अपड़ने क्या डिसकस किया था हैं में अपने देखा था एक इसकी फोन होती है पी गेस डेकशन होता है किसके एक्स के यानि जो गेस का परशल प्रेसर होता है वो मॉलू फ्रेक्शन के डायर Νवी तुर लोता है और उस धबूर्ट आ हंसा यह जिसको पर मुण पर पर इक और कोनश्टेंट propriety aroph दे रखा है यह चीजे पढ़ने देख ली थी और solubility की विवाद कर ली थी यहां पर पढ़ने वो भी देख लिया था कि के एज की जो value होती है वो अगर हाई रहती है वो अगर हाई रहती है तो temperature की value भी वहाँ पर हाई रहती है यानि अपने ऐसा बोल सकते हैं कि जहाँ temperature रहेगा वहाँ case value हाई रहेगी और temperature हाई रहेगा तो गेज की solubility वो लोवर आनी है कि solubility लोवर आनी है यह चीज़ें अपने डिसकस कर ली थी आज इन से रिलेटेट अपन कुछ नुमेरिकल यहां पर करने वाले हैं तो अपने नेक्स्ट इसमें स्टार्ट करते हैं different form of henry's law यानी other form other form of henry's law इसकी other form भी है और यह other form है इसका अपना formula अगर देखें तो वो यह है कि जो concentration of the gas होती है वो directly proportional होती है partial pressure of the gas वो directly proportional होती कि इसके partial pressure of the gas के जब इसको यहां से अपना हटाते हैं c gas equal to k h p gas यह एक other form होती है जिसमें c जो gas की concentration है वो directly proportional होती है कि इसके p gas के अब यहां पर मैं लिख देता हूं c gas क्या है concentration of the gas और यहां पर अगर बात करें p gas की तो यह क्या है partial pressure of the gas अगर मैं दो different gas की बात करता हूं या मैं ऐसे बोल दूँ कि different same temperature पे या different temperature की मैं बात करता हूं तो उस पर अगर आपने को relation निकालना हो तो यहां पर नॉर्मली मैं एक particular case की बात कर रहा हूं जिसके लिए case की value fix होती है particular के लिए case की value fix होगी concentration change कर रहा है pressure change कर रहा है case की value fix हो नहीं है क्योंकि case की value सिर्फ temperature पर depend करती है जो पर नहीं यहां पर constant कर रहा है मैं यहां पर मान लेता हूं at assume constant temperature c1 upon p1 equal to होगा c2 upon p2 यह मैं बात कर सकता हूं इसकी c1 upon c2 equal to होगा p1 upon p2 p2 दोनों equal है तो यह एक equation आती है जो important यहां से अपना एक वह रखती importance रखती है क्योंकि इस से related भी numerical exam में आते हैं तो यह हुई बात इसकी अब मैं बात करता हूं इनके graphs related तो graphs related जब बात करेंगे अपने तो normally अपने देखा था कि एक equation तो यह होती है P guess equal to k h x gas अगर मैं इसका graph load करता हूं तो यह graph आएगा y equal to mx और यहां पर जो slope intercept वह 0 है तो y plus y equal to mx type का अगर मैं graph load करता हूं तो y direction पे अपन लेंगे y direction पे अपन पी गेस ले लेते हैं और इधर लेंगे अपन x गेस तो तो graph है जो यहां से start होना है mid point से और linearity के साथ आएगा अगर मैं इसके slope की बात करता हूं तो slope जो होता है वह होता है 10 theta और 10 theta की अगर अपन बात करें तो यह होता है लंब बटा आधार यानि लंब पे अपने क्या ले रखा है पी गेस ले रखा है आधार पे क्या ले रखा है एक्स गेस ले रखा है और पी गेस और इसकी अगर अपन बात करें x-gase के ratio की तो ये equal आता है किसके k h के किसके equal आता है k h के ये equal आता है तो यहां से अपन को slope मिलेगा वो कहा देगा handridge constant देगा तो ये बात हुई इसके normal graph की अपन इसका भी अपन graph load कर सकते हैं इसका भी y equal to mx type का graph आ जाएगा तो यहां से दो graph अपन को मिलते हैं अब रही बात इनकी next condition की हेंडी जो की condition क्या होती है condition of हेंडी जो अगर हेंडी जो की condition की बात करते हैं तो यहां पर first condition में लिखता हूँ low concentration होनी चीए second बात करें low pressure होना चीए और अगर मैं third की बात करता हूँ तो third में यहां पर जो guess है वो आपस में react नहीं करनी चाहिए यानि guess do not react जैसे अगर मैं बात करता हूँ hcl and nh3 तो यह दोनों react करके बना लेते हैं एन एच फोर का सी एल ammonium chloride का salt बना लेते हैं तो मैं बात कर सकता हूँ इनकी यहां पर हेंड्रीज लो नौट एप्लिकेबल लोगा नौट एप्लिकेबल इन पर नहीं लगता है हेंड्रीज लो इन पर नहीं लगता है तो अपने यह इनके कुछ basic criteria जान लिए हैं इसके formulas जो हैं अपने डिसकस कर लिया है और यह भी देख लिया है कि कहां पर एप्लिकेबल होगा तो यह important है एक पूंच लेता है वह एक्जाम में कि ammonia हैं जो एच्छियल में अपनको पूंच अपने आप में एक आयोनी कंपाउंड होता है जो एक salt है जबकि यह covalent compound है जो एक acid है और एक base है तो जहां पर acid base reaction होती है अपन उसको यहां पर consider नहीं करते हैं अगर वहां पर कोई base gaseous state में होता है तो यह हुई इनकी बात अब तो चलते हैं अपन numerical portion पे थोड़ा सा अपन numerical portion की तरह बढ़ते हैं उससे पहले अपन एक चीज और लिख लेते हैं note लगा के वैसे मैंने आते ही उसमें discuss कर लीती यहां पर एक चीज mention कर लेना कि अगर temperature increase होता है तो kh की value increase होती है temperature increase होता है तो केज की value increase होती है और cage की value अगर increase होती है तो solubility decrease हो जाती है यह important है यह चीज इसको mark कर लेना अच्छे से notes में कि temperature increase करने से cage की value increase होती है अब अपना numerical की तरह बढ़ते हैं जैसे question है the cage value of following a b c d a b c d respectively 1.3 into 10 to the power minus 3 7.8 into 10 to the power minus 4 5.9 into 10 to the power 1 और 7.9 into 10 to the power minus 1 then solubility order of the guess is यहां पे अपन को solubility order निकालना है तो देखे student मैं बात कर रहा हूं cage value की cage value दे रखी है तो जहां पे cage value अगर higher रहती है मैंने अभी बताया था कि cage value is higher then solubility is lower cage value अगर high रहेगी solubility क्या हो जाएगी वहांके वेल्व का ओडर हो गया और तुम्हें पता है के एज इनवर्सली परपोर्शनल टू सोलुबिलीटी KH की value का just उल्टा हो जाएगा किसका solubility का order तो मैं solubility अगर order निकालता हूँ अपनको data याद निकरना सिर्फ अपनको concept याद करना है कि KH और solubility एक दूसरे के inversely होते हैं तो यहां से क्या हो जाएगा B की value सबसे ज़्यादा उससे कम A की उससे कम D की और सबसे कम C की अगर ऐसा अपनको कही option में दिखता है तो वो बिल्कुल right है first वाला है A सबसे कम और का नहीं हो सकता second वाले की बात करते हैं अपने तो C सबसे कम D, A, B तो अपना यह option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा sorry यहाँ पर यह चीज अपनको आसानी से समझ में आती है तो अब बात करते हैं पर नेक्स्ट निमेरिकल की वो भी इजी है दी के एच वेल्यू एट हाई टेंप्रेचर एंड लो टेंप्रेचर रस्पेक्टिवली बिल्कुल इजी क्योशन है आपको पता है की केज वेल्यू लोती है लोती है टेंप्रेचर के तो जिसकी जादा हो नहीं उसका टेंपरेचर ज्यादा या बनए से बोल सकते हैं जिसका टेंपरेचर जादा उसकी केइछर बिल्यू जु हो सकती यह दोनों equal है नहीं हो सकती यहां पर देखते हैं तो यह हाई है पुर यह लो है तो सी ओप्शन अपना क्या हो जाएगा कर्रेक्ट ओप्शन हो जाएगा ननों जिसमें कोई possibility होई निसकी की हो सकता है तो यहां से बिल्कुली जी यह कुछ भी निये के एक ट्रपोस्टन होता टमप्रेशर के और इनवर्सली ओता इन्वर्सली यह यहां रखनी हैं यहां से के सनाते हैं तो अपना सी ओप्शन हो जाएगा उसके बाद अपना बात करते हैं हें अपने अधर फॉम देखे ती उससे रिलेटेड एक कोईशन है यहां पर देखो एट ट्वन्टी डिग्री संटीग्रेट इस ओलिविलिटी ओप निट्रोजन इन वाटर इज जिरो पॉइंट ग्राम पर लिटर वैन दी प पार्शल प्रेशर इजर एट हंड्र musimy ऑफ एच्जी यह पे स्टुडेन्ट अपन गीवन है कंशंट्रेशन अपन बात कर सकते हैं तो आपनस को सकते हैं कि प्रेशर देरगा इतना यानि आपन को यहां से साब साब दिखता है कि C1 अपन पी 1 इकोल टू C2 अपन पू टू या अपने पड़ी है तो यहां पर 3 डाटा की वन एक अपन को डीफाइन करना है तो C1 में बात करूं यहां पर कंसेंटरेशन की चाहिए मुलेरिटी हो मुलेल mm of HG और यहां पर C2 तो निकाल लिए अपन को और P2 दे रहका है 800 mm of HG तो आसानी से निकल जाएगा 0.02 divided by 400 equal to C2 upon 800 यहां से अगर इसको soul out करेंगे तो यह टू टाइम्स कट गए है यहां से और C2 की एगर बात करेंगे तो 0.04 हो जाएगा और इसकी युनिट लिख देना ग्राम पर लिटर क्योंकि आपने ग्राम पर लिटर में लिए है तो ग्राम पर लिटर आप यहां रख दो तो आप आपका यहां से कौन सा ओप्शन डी ओप्शन हो जाएगा बिल्कुल लिजिए अधर फॉर्म पढ़ी थी आज अपने एंडि कोईशन की यह अच्छा कोईशन है बढ़िया कोईशन नहीं है इफ एंट्टो गेस इज बबल्ट थू वाटर एट 293 केल्विन हाव मैनी मिली मोल्स ओप एंट्टो गेस वूर्ट डिजोल्व इन वन लिटर ओपस तो एजिम देट एक्सर एपार्शल प्रेसर ओप 0.900 बा प्रज़िवन है केस ओप एंट्ट तू झर देके स्टूडेंट यहाँ पर मपन को क्या दियर रखा है यहां पर देर का पॉन को कि पार्शल प्रेशरों और यहां से हेंड इस इज कॉन्स्टेट डेरखा है एंट्टो क्या तो अपन यहां से सबसे पहले निकालेंगे मॉल अगर मॉल फ्रेक्शन आ गए तो अपने यहां से आसानी से निकाल सकते हैं क्या मॉल्स ओप एंटू येस तो मैं सबसे पहले बात करता हूं अकोर्डिंग टू हेंड्रीज लो के अकोर्डिंग क्या होता है पी एंटू इक्वल टू होता है के एच एक्स एंटू तो यहां से अपन को निकालना है एक्स एंटू यह क्या हो जाएगा पी एंटू अपॉन एक्स एच्टू ये क्या होता है पी एंटू दे रखा है 0.900 बार पर ये दे रखा है 9.00 इंटू 10 टू दी पावर 3 बार ये अपन को गिवन है जब अपने इसको सोल्व करेंगे यहां से तो मैं उपर लिख सकता हूं 9.00 इंटू 10 टू दी पावर माइनस 2 डिवाइड़ बाई 9.00 इंटू 10 टू दी पावर माइनस का है यहां पे 3 सोरी प्लस के है ना प्लस के 3 ये 9 है मैं रख करके दुबर लिख देता हूं इसको सई यहां पे अपने को गीवन है 9.00 इंटू 10 टू दी पावर 3 ये 9.00 से 9.00 कैंसिल जब यह उपर जाएगा तो माइनस में चला जाएगा और 10 टू दी पावर माइनस के 3 और माइनस के 5 दोनों जूट जाएंगे माइनस के 2 दोनों जूट जाएंगे तो कितने हो जाएगे 10 दोनों पावर किया हो जाएगी क्योंकि पावर्स पर हमें समगर मृटिप्लाइं में रती है तो एड हो जाती है अपने इसको इसे लिख सकते हैं दोनों के दोनों के तो यहां से 10 टू धी पावर माइनस 5 अपने पास क्या आ गए xn2 के यहां से मोल आ गए अब मैं बाद कर रखा है तो वाटर का क्या आजाएगा यहाँ पर िविए ओल फिरिक्साट ना जाएगा है अब यहाँ पर हूज बहुता हुद आ यहां से क्या आएगा मॉलिकुलर वैट कितना था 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 थाउजन ग्राम मॉलिकुलर वैट कितना एटीन ग्राम तो यह आजाएगा 155.56 मॉल्स यह प्योर वाटर की यहां पर मॉलरिटी आपने मॉल्स बोल सकते हैं अब यहां पर अपने को एक्स एंटू गीवन है 10 तो दी पावर माइनस 5 इक्वल टू एन एंटू एक्वल टू डिवाइड़ वाई यहां से एन एंटू प्लेस 55.5 अब देखिए यहां से अपने को साब दिख रहा है जब एक्स एंटू का मॉल फ्रेक्शन बहुत कम है तो इसके मॉल भी कम होंगे मॉल कम होंगे तो मैं ऐसे बोल सकता हूं कि एन एंटू के मॉल ना वो कापी कम है कि से 5.5 55.5 से तो अपन इसको नेगलीजिबल मान सकते हैं अगर इसको नेगलीजिबल मानने है अपन तो मैं यहां पे एन एंटू लिख सकता हूं और नीचे लिख सकता हूं 55.5 तो यहां से एन एंटू है वो आजाएगा अपना 55.5 एंटू 10 तो दी पावर माइनस 5 अगर इसको सो मिली मॉल्स और मिली मॉल्स उसने पूछा है तो ऐसा अगर option में है तो बिलकुल correct होगा first में 0.500 नहीं होगा 0.55 मिली मॉल्स बिलकुल सही बात है बी option is the correct option हो जाएगा अपना ये अच्छा क्यों संता है अपना आसानी से define कर सकते हैं इनको उसके बाद next question है H2S a toxic gas with rotten egg-like smell is used for the quantitative analysis of solubility of H2S in water at STP is 0.195 molality calculate Henry's constant यहाँ पर अपन को क्या दे रगा molality of the H2S gas दे रखी है 0.195 तो यहाँ पर देखो मैं बात करूँ सबसे पहले molality की तो molality क्या हो जाएगे अपने यहाँ से molality हो जाएगी 0.195 यह मैं बात कर सकता हूँ यह हो जाएगे अपने अगर gram में ले रहे हो तो मॉल्स पर ग्राम मॉल्स पर ग्राम या केजी में जनरले पने केजी में मेंजर करते हैं इसको तो यह अपने सकते हैं कि मॉल्स पर केजी सोरी अब यहां से तो बात होगे शोल्यूट की शोल्वेंट का मास की बात कर लेते हैं जल्वेंट का मास एक केजी हैं यहां पर Cóc बात कर लेते हैं तो यहां पर हो जाएगा वन केजी कि बूल्स में अगर में बात कर रहे हैं उतने इतने मोल्स अगरreno इफ मुल ठीखी तो अपने मौल सकते हैं कि यह इतने मॉल सो लुटके गुल रखे हैं अब लैनमर ओफ मॉलس apart प्वार्टर नकाल सकते हैं व्यट के ना उन के लिए तो वेट टिवाइड व सिक्सम उन वॉल पर दिवाईर भाई क्या होता मॉली यहाज जाने है अब बात करते हैं अपन एक्स ह्ट टू एस यह क्या होता है एन एच्ट टू एस एन एच्ट टू एस प्लस एन एंच्ट टू तो अपन को यहां से फैंड आउट हो गए एन एच्ट टू जीवन है कीतना क्यों सनमे था 0.195 तो यहां पे 0.195 divided by 0.195 plus 55.56 यह हो जाएगा जब इसको अपन solve out करते हैं complete को तो आप solve कर लेना मैंने तो इसको solve कर रखा है तो यहां से इसका जो solution में direct link देता हूँ आप calculation कर लीजिएगा यहां पे इसका जो x जो mole friction है है एच्टू असका वो कितना हैगा 0.0035 यह mole friction आएगा किसका एच्टू एच्टू एच्ट का अभी क्योशन खतम नहीं वहां अपना यहां पे स्टीपी दे रहे किये ना तो कुछ ने कुछ प्रेसर तो दे रहे खाओ वाहां पे एक्स गेस अपने निकाली लिया तो हेंडिज कोंस्टेंट आसान हो गया अपने लिये पी गेस इक्वल टू के एच एक्स गेस तो के एच चीए अपन को तो पी गेस अपन एक्स गेस तो पी गेस एट स्टीपी अगर मैं स्टीपी की बात करता हूं तो वहां अपन क्या लेते हैं पी 180 के बराबर एट्मोस्पेरिक प्रेशर होता ना तो 180 होता है और एक्स गेस कितना हो जाएगा 0.0035 जब इसको सोल आउट करते हैं तो यह वेलियो आती है अपने पास 285.780 यह तुमारा NCRT का exercise का question है जो मैंने तुमें यहां पर solve करवा दिया है ऐइसे question exam में आ सकते है यहां थोड कैल्कूलेशन टीफिकल्टी लेकिन वो जो exam में देगा वो ऐसे देगा कि वो easily वहां पर कट जाए क्योंकि exam में का application portion बसता है application of the hindrance low तो सबसे पहले में application की बात करता हूं कि application में जनरल में तुम्हें बता देता हुँ कि जो hindrance constant होता है वो high temperature पर ज़्यादा होता है लो temperature पर कम रहता है तो low temperature पर solubility ज़्यादा रहती यह हाई टेंपरेचर पर सॉलिबिलिटी कम रहती है तो यहां पर होगा क्या वैसे मैंने तुम्हें पहले भी समझा दिया था लेकिन मैं फिर समझा देता हूं जनरली जैसे कोई लेक है इस पर पानी बरा हुआ है और पानी में मैं अगर बात करूँ इसकी सरपेस की तो यहां का टेंपरेचर हाई रहता है नीचे की में बात करूँ तेंपरेचर लो रहता है तो यहां पर ओटू की सॉलिबिलिटी है वो क्या है हाई है कि बलिएंघ कि बलुटी जाधा है कि जो होती है वो लोईर टेमस्ट deputy परेंठी ज्यादा रही रहें कि 450 CC पर जादा रहेंगी तो इनके लिए आगल है कि जो एक्वेटिक जो लिविंग इस्टि लाओ थी है वो लोवर टेम्प्रेचर पे जाधा रहने के चांसेज उसके ज्यादा मन्हों पॉसिबिलीटी जदा आजए है और टू की सोलिबिलिटी क्या वहां पर जदा है तो मैं लिख देता हूं इसको दी इक वेटिक लाइफ सरवाइवस एक वेटिक लाइफ सरवाइवस better aquatic life survive better in cold water than in warm ya hot water because O2 is more dissolved in cold water generally living organism is O2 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 होता है उसके according अब मैं बात करता हूँ second की तो second में पले लिख देता हूँ इसमें की carbonated drink carbonated drink bottles and cans बात कर सकते हैं कोई कोई केन होती है जिसमे अपन बात कर सकते हैं कोल रिंग्स की soda water की इनके अंदर हाइप प्रेसर पे सियोटू जाती है और हाइप रिशर प्रेसर क्यों बरी जाती है उसका reason क्या है क्योंकि प्रेशर इंक्रीस करने पे सियोटू गेस के ये पार्टिकल कंडेंस हो जाते हैं और वह आसानी से किसी लिक्विड में डिजॉल्व हो जाते हैं इसी लिए अपन क्या करते हैं उसको है प्रेसर पे श को बरते हैं और ऐसा अपनों को फीलबी वी हो जाता है अझा जब अपन ऑक्ऩ सबसें हैं तो can स्चना पीड़न आप साउन्स demand phi को साउत्स होट कि बोटल शикन ह Wales है अदर एंदर खीवा और स्टा गरत difi uh क्यों में श्चया परता हुंड इसमें ऐसेत सान्स इस में आप स्टाइब जैसे ही मैं इसको क्या करें था हूं और तरह जब इसको ओपन करता हूं तो बार प्रेशर है 180 तो यह क्या है लो प्रेशर जब बार लो प्रेशर है तो अंदर से जो गेस होगी वो गेस बाहर आसानी से निकल जाएगी अंदर बार प्रेशर है प्रेशर ग्रेडियेंट जनरेट जाएगा जिससे जो गेस होती है वो वाइर डिफ्यूजन के आसानी से वहाह से बार निकल जाएगी इसलिए कभी अपने देखते हैं जब cold drinks की bottle को अगर अपने खोलते हैं तो कभी उसमें जाग बाहर निकल जाते हैं तो होता क्या है CO2 molecule escape नहीं कर पाते हैं जल्दी से तो वो क्या करते हैं उस liquid के molecule को भी अपने साथ due to wonderful interaction बाहर कीज लेते हैं तो इस वज़े से diffusion के साथ साथ वो cold drink भी कभी-कभी बाहर आ जाती है तो यह reason था carbonated drink जो होती है वो high pressure पर भरी जाती है रो high pressure पर क्यों बरी जाती है due to solubility और solubility CO2 के अपन क्यों कर रहे हैं यह एक अपन नॉर्मनी टेस्ट के लिए अपन CO2 को समें मिलाते हैं CO2 से अच्छा टेस्ट आता है इसी लिए अपन cold drinks में उसको fulfill करते हैं जो की high pressure पर next question है sorry next इसका application है मैंसे बता देता हूं तुम्हें कि why mountaineer यूज ऑक्सीजन कि सिलिंडर कि स्टूरी बहले अपन लिख लेते हैं फिर अपने इसको समझ लेंगे डंग से देखो मैं लिख देता हूं आपर कि वाई mountaineer यूज ऑक्सीजन सिलेंडर जो परवतार होई होते हैं मांटेणर होते हैं वह oxygen प्रेंडर क्यों यूज में लेते हैं तो मैं इसका रिजन लिख देता हूं विकोज कि ए ट हाई altitude यानि हाई लेंथ पे दी पार्टिल प्रेस्टर ओफ ऑक्षिजन इन एर is less than is less than that at the ground level ground level this causes oxygen levels to drop in blood and tissues. The claimers feel weak and sometime disoriented और इसको नॉर्मली साइंस की लेगविंज में इस कंडिशन को बोलते हैं a condition known as anogia यह तो हुई बात इसकी रामायन की अब अपने इसका अर्थ जानते हैं यह तो अपने थे उसके सरेर में जो oxygen का यह उसके वहां पर अगर उससे आसपास की बात करें तो oxygen का जो पार्शल प्रेसर वो लोवर हैं क्योंकि जैसे जैसे अपना हाई तो यहां पर प्रेसर कम होने से होता क्या है कि ब्लड और टिशू के अंदर एकदम से oxygen का लेवल से वह क्या हो जाता है गडबड़ा जाता है जब डिस्टब हो जाएगा वह गडबड़ा जाएगा तो वहां पर जो परवता रोई होता उसको वीकनेस पील होती है इस वीकनेस को साइन्स की जो लेंगवेज है उसमें बोला जाता है एनोगजिया तो आप से पूछा जाए एनोगजिया किस से रिलेटेड है तो यह डिव टू लो पार्शियल प्रेसर ओफ ओटू यानि पार्शियल प्रेसर ओफ ओटू की कमी से यह होने वाला एक बिमारी को दूर करने के लिए औक्सिजन सिलेंडर वो अपने साथ में रखते हैं ताकि उनको एनोगजिया की बिमारी नहीं हो उनका वहां परे पार्शियल प्रेसर ओफ प्रेसर लोवर हो गया तो ओटू की सौलीबलीटी क्या हो जाती है डिकरी हो जाती है तो अपनी जो कोशी का है वहाँ तक और टू पहुंचने में दिक्कत होगी दिक्कत होगी तो उसको गुटन सी महसूस होती है और इस गुटन सी महसूस को साइंस की लेंग्वेज में बोलते हैं कि एनोग टाइप की विबारी है क्योंकि सोलीबिलिटी क्या हो जाती यह कम हो स्याओति फॉलीवेज समझाये जाती हें कि हैंडости से लोसे भा पर्छल फ्रेशर लोवर मॉल फ्रेक्शन लोवर मॉल फ्रिक्षन लोवर सोलीव लिटी लोवर सिदीज़सी बात है नेक्स्ट को इसका लाश्ट एग्जाम्पल या एप्लिकेशन की में बात करता हूं वहा कि जो गोता खोर होते हैं जो डीप डाइवर होते हैं डीप डाइवर डीप डाइवर अपने साथ डाइलूटेड ऑक्सीजन रखते हैं डाइलूटेड ऑक्सीजन का मतलब होता है उस ऑक्सीजन में हीलियम गेस का कंपोनेंट वो साथ में रखते हैं और वो क्यों रखते हैं म यहां पर जो डीप डाइवर है वो यहां पर ऐसे एजुम करते हैं कि वो यहां पर है ठीक है अब सर्पेस है तो सर्पेस की मैं बात करता हूं तो बाहर की तरफ प्रेशर क्या रहता है लोवर रहता है तो गेज की सोलीबिलिटी क्या रहती है लोवर रहती है बाहर की जैसे ही अंदर जाता है अपन पढ़ते हैं प्रेशर क्या होता है अकोडिंग टू ग्रेविटेशनल लोग को अपन पढ़ते हैं तो पी क्या होता है रो एच जी तो आप जैसे जैसे ग्रेविटी बढ़ती जाएगी ग्रेविटी क्या है हाइट कम यह जादा होगी तो ग्रेविटी क्या है कि सोलीबिलिटी ओप गेस क्या है हाई है कि अब जैसे डीप डाइव यहां से उपर से आया वो नीचे तक आ गया अब गोताखोर जब नीचे आया तो वह जैसी बात है कि वो तोड़े टाइम बाद वो उपर जाएगा जैसे ही वो नीचे आता है तो उसके प्रेसर होने से वहां के एरियाज में सोलीबिलिटी ओप दी केसे वो क्या रजाती हाई हो जाती है तो इससे ओटू एंड एंड टू क्या होती है बैटर तरीके से डिजॉल हो जाती है बैटर डिजॉल हो जाती है तो जैसे ही डीप डाइव जैसे उपर की तरफ मूह करता सरपेस प होता है कि oxygen high pressure पर दीप ले नाइट्रोजन oxygen जैसे इंप्रेशर कम होता हो तो एक दम से ब्लड जे बार निकलती है तो जब ब्लड से एंट्रूगेस बार निकलती है तो यह ब्लड में bubbles create कर देती है bubbles create और यह bubbles create क्यों करती है क्योंकि यह blood में soluble नहीं होती है not soluble और जो चीज soluble नहीं होती है और वह वहां से निकलती है तो खुद की जगह वहां पर रह जाती है अब सोलीबल होगी तो किसीने किसे इंट्रक्षन से सोलीबल में रहेगी तो वहां पर जगह क्या कर रहती है वह इंट्रक्षन से कवर कर लेती है और वहां से कोई हलचल नहीं होती लेकिन जो डिजोल नहीं हो रही वहां से निकलेगी तो वहां पहले से कोई इंट्रक्षन न देती है और यहां पर इनको जो ब्लो कर देती है इनसे जो बिमारी होती है उसको science की language में बोलते हैं bands क्या बोलते हैं उसको bands बोलते हैं तो इस solubility को decrease करने के लिए क्या करते हैं by diluted oto nn2 mixer लेते हैं और diluted में अपने क्या लएते हैं meinen उन तो यह तुण है और एकश्ग कर देते हैं हैं मीकृच कर देते हैं he lying lies के मिक्षट ख़ेते हैं और sophですか दूझ हो जाने से अब बलड में यह से आसानी से दीरे दीरे से निकल जाएगी सब दीरे दीरे से प्रेसर के कारण अपने जो वेन्स होती है वो डेमेज होने का चांसेज पूरा-पूरा रहता है ब्लोग हो सकती है हार्ट अटेक का यहां पर खत्रा रहता है तो यह बात हुई अपने इनसे रिलेटेड अपने सारी चीजे डिसकस कर लिया है हें निमेरिकल फोर्षन देख ल अपने अपने तो आज के लिए इतना ही नेक्स्ट क्लास अपन या तो आज साम को या फिर कल जो भी अपना जो टोपिक होगा उसको कंसेंट्रेशन वाले टम को अपन कंप्लेट कर लेंगे तब तक के लिए धन्यवाद अच्छे से नोट्स बनाईए और बढ़िया तैयार कीजी है थेंक यू